नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपको मेरे चैनल में फिर से एक बार। मैं हूँ आपकी वही अंजलि। हमने कब कहा कि कीमत समझो तुम हमारी, अगर हमें बिकना ही होता तो आज यूँ अकेले ना होते। जी हाँ, आपने सही सुना, हम आज के डेली राशिफल की बात कर रहे हैं। सबसे पहले आज इनका बर्थडे है या एनिवर्सरी है, उनको मेरी तरफ से ढेर सारी गुड विशेस। तो चलिए अब शुरू करते हैं। जो गिरने से डरते हैं वो कभी उड़ान नहीं भर सकते। असफल होना बुरा है, लेकिन प्रयास ना करना उससे भी बुरा। किसी भी उम्मीद के बिना सबका अच्छा करने की कोशिश करना, क्योंकि किसी ने कहा है कि जो लोग फूल बेचते हैं उनकी हाथों में खुशबू रह ही जाती है। आपको भी बिना किसी उम्मीद किए सबका भला करना होगा। ये बात तो आपने सुनी ही होगी कि कर भला हो भला। जो दूसरों का भला यानी अच्छा करता है उसके साथ भी अच्छा ही होता है। जिंदगी तस्वीर भी है और तकदीर भी है, फर्क तो बस रंगों का है। मन चाहे रंगों से बने तो तस्वीर और अनजाने रंगों से बने तो तकदीर। समझे बिना किसी को पसंद मत करना और समझे बिना किसी को खो मत देना।
सबसे पहले मैं आपको बता दूँ कि आज आपके लिए जो है भाग्यशाली रंग यानी कि लकी कलर आज के लिए रेड यानी कि लाल कलर रहेगा। और जो लकी नंबर है वो नंबर बन रहा है आज के लिए नंबर छः। आज परिवार से अचानक कोई खुशी की खबर प्राप्त हो सकती है, जिसकी वजह से सभी घर के सदस्य मिलकर कोई बड़ा निर्णय ले सकते हैं। परिवार के साथ मेल जोल बड़ा रहेगा और भाई बहनों के साथ भी रिश्ता ठीक रहने वाला है। और इसी की वजह से आपको व्यक्तिगत जीवन में भी कुछ फैसले लेने के लिए सहयोग भी मिल सकता है एक दूसरे का। इसी तरह आप एक दूसरे के साथ जो है अपने रिश्ते को लगातार कायम बनाकर रखेंगे तो भविष्य में भी आपको सुखद रिजल्ट मिल सकते हैं। इसी के साथ ही आज नए अनुभव जीवनदायी आधार भी बन सकते हैं। अगर आप किसी चीज़ को बदलना चाहते हैं तो उसमें आपको बहुत ही मदद मिल सकती है लोगों की या घर के सदस्यों की। इस समय ग्रहों की स्थिति लाभदायक साबित हो रही है आपके लिए, इसलिए आज समय का जो है भरपूर मात्रा में उपयोग कीजिएगा, बहुत ही अच्छा रहेगा। किसी पुरानी प्रॉब्लम का भी हल मिलने से बहुत अधिक राहत महसूस हो सकती है आपको, स्पेशली जो लोग जॉब करते हैं उनको तो खास करके। कुछ रचनात्मक और सामाजिक कार्यों में भी आपका विशेष रुझान नजर आएगा। घर के बड़े बुजुर्गों के मार्गदर्शन को अपने जीवन में ज़रा ज़रूर अपनाइएगा, इससे आपको अपने जीवन में काफ़ी अच्छे रिजल्ट मिल सकते हैं।
जोखिम भरे कार्यों से लगातार दूर रहें, क्योंकि इनके द्वारा नुकसान होने की स्थितियाँ बन रही हैं। किसी पर भी आँखें बंद करके विश्वास करना आपको धोखा दे सकता है, इसलिए ज़रा आँखें खोल कर विश्वास कीजिए अगर करना चाहते हैं तो। आज रिश्तेदारों और मित्रों के साथ संबंध मधुर बनाकर रखिए। मीठी वाणी से आप हर किसी का दिल जीत सकते हैं और साथ ही में अपने स्वभाव में परिपक्वता लाना भी आपके लिए बेहद ज़रूरी रहेगा आज के लिए। पैसों की आज आवक बढ़ेगी, यानी कि इनकम बढ़ेगी आपकी। कम मेहनत में ज़्यादा फल मिल सकते हैं आज, ऐसा दिन रहेगा, इसीलिए काम में फोकस बनाकर रखिएगा। पुश्तैनी प्रॉपर्टी से रिलेटेड विवाद आपके पक्ष में सुलझ सकते हैं, जिसकी वजह से भी आपको आर्थिक फायदा मिलने की आशंका बन रही है। देखा जाए तो आज घर घर वालों के लिए बहुत ही बढ़िया दिन कहा जा सकता है। आज कोई इम्पोर्टेंट न्यूज़ मिल सकती है। मीडिया और संपर्क सूत्र संबंधी गतिविधियों में अपना ध्यान जरा जो है विशेष रूप से केंद्रित कीजिएगा और हाँ, किसी भी फोन कॉल को नज़रअंदाज मत कीजिएगा। आज धार्मिक और आध्यात्मिक क्षेत्र में भी आपका विशेष रूप से सहयोग बना रहेगा। अगर आज आप अपने इष्ट देव की पूजा करते हैं तो आपको बहुत ही उम्दा परिणाम देखने को मिल सकते हैं। कोई भी इम्पोर्टेंट प्लानिंग जो है उसको बनाते समय दूसरों की उपेक्षा अपने फैसले को ही प्राथमिकता दें, यानी कि सबसे पहले आप खुद को और खुद का काम करें। बिना बात पर नाराज़ हो जाने जैसे अपने स्वभाव पर ज़रा काबू रखिएगा। समय के अनुसार अपने स्वभाव में तब्दीली लाइए, बदलाव लाना शुरू करें, बहुत ज़रूरी है। किसी दोस्त या रिश्तेदार का अपने वादे से मुकर जाने से आपका जो दिल है आज उदास हो सकता है, लेकिन ऐसा किसी कई लोगों के लिए होगा, ज़्यादातर लोगों के लिए समय ठीक ही नज़र आ रहा है। आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं बिजनेस और करियर के बारे में। तो बिजनेस और करियर कहता है कि आज इस समय जो है व्यवसाय में बहुत ही ज़्यादा मेहनत और कुछ बदलाव लाने की ज़रूरत तो है आपको। कोई व्यवसायिक इन्वेस्टमेंट करने के लिए भी समय अनुकूल है, यानी कि अगर आप कोई इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं बिजनेस से रिलेटेड कहीं पर तो बहुत ही बढ़िया रहेगा आपके लिए। नौकरी में अभी जैसी परिस्थितियाँ चल रही हैं उन्हें ही स्वीकार करना आपके लिए उचित रहेगा। तो जो भी जैसा भी चल रहा है उसको चलने दीजिए, समय का इंतजार कीजिए, आपके लिए बहुत ही बढ़िया रहेगा। बैंक और वाणिज्यिक क्षेत्र के लोग जो हैं उनको पैसों से रिलेटेड फैसला लेते समय जागरूकता रखनी होगी। पैसा इधर का उधर हो सकता है, ज़रा ध्यान देने की ज़रूरत है। तो प्लीज़ हर काम को है आपको बहुत ही हंड्रेड परसेंट करके देना चाहिए, करना चाहिए।
इसी के साथ ही आज कार्य क्षेत्र में आप जो हैं अपनी हिम्मत से, अपने विश्वास से कई रुके हुए कामों को पूरा करने में सक्षम भी रहने वाले हैं आज के दिन। लेकिन हाँ, इस समय मार्केटिंग और अपने प्रोडक्ट्स की जो क्वालिटी है, प्लीज़ उस पर ध्यान ज़रूर कीजिएगा। अगर क्वालिटी में कोई दिक्कत आ रही है तो उस क्वालिटी को जो है आपको इम्प्रूव करना होगा। ज़रा सी गलती जो है आपके लिए मुश्किलें पैदा कर सकती है, नुकसान ना हो जाए इसलिए क्वालिटी पर ध्यान देना अभी से शुरू कर दीजिएगा। इस समय ग्रहों की जो स्थितियां हैं वो आपके लिए नई संभावनाओं का भी निर्माण कर रही है। साथ ही में आज IT क्षेत्र से जो जुड़े हुए लोग हैं उनके लिए आज का दिन लाभदायक रहेगा। बल्कि जो स्टूडेंट्स हैं IT से जुड़े हुए उनके लिए भी बहुत सारी अपॉर्चुनिटीज़ आ सकती हैं। अब आगे बढ़ लेते हैं, बात करते हैं लव लाइफ की। लव लाइफ कहती है कि पारिवारिक और व्यवसायिक जीवन में बेहतरीन आज तालमेल बना रहेगा, जिससे जो है घर में सुख शांति भरा माहौल बना भी रह सकता है। प्रेम संबंधों में भी मर्यादा का ध्यान रखना है और ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी है आपके लिए। इसके साथ ही नए रिलेशनशिप्स की शुरुआत भी कई लोग कर सकते हैं, बहुत ही बढ़िया रहेगा ये भी। पति पत्नी घर का वातावरण और भी ज़्यादा बेहतर बनाने की कोशिश करेंगी। आज आप घर में कोई मनोरंजन एक्टिविटी करें, बहुत ही बढ़िया माहौल रहेगा। साथ ही में पति पत्नी में आपसी सहयोग, मधुरता भरा व्यवहार भी बना रहेगा। बच्चों के जो प्रॉब्लम्स हैं उनमें उनका सहयोग करना आपका दायित्व है, तो उनको उनकी प्रॉब्लम को ज़रा समझिए, उनको सॉल्व करने की कोशिश कीजिए ताकि आप भी जान पाएँ कि आपके बच्चे कैसे हैं और कैसे काम कर रहे हैं। तो ये थी लव लाइफ। और अब बात करते हैं, आगे बढ़ते हैं स्वास्थ्य की ओर। स्वास्थ्य कहता है कि आज सुस्ती, थकान जैसी स्थितियां कई लोगों को महसूस हो सकती हैं। अपने खान पान पर, आराम पर विशेष ध्यान देना होगा। कई लोगों को आज स्किन से रिलेटेड किसी तरह की इन्फेक्शन हो सकती है, प्रॉपर इलाज करवाइए। पानी का प्रयोग आप ज़्यादा मात्रा में कीजिए, टॉक्सिन्स बाहर निकलने से भी आपकी जो स्किन डिजीजेज हैं वो कम होती नजर आएंगी। दिनचर्या और खान पान को ज़रा बैलेंस्ड रखिए, वर्तमान वातावरण की वजह से लापरवाही बिल्कुल भी मत बरतिएगा। तो चलिए अब अंत में बात कर लेते हैं आज के विशेष उपाय के बारे में। तो विशेष उपाय आज आपके लिए बारे में कहता है कि आज भगवान गणेश जी को मोटी बूंदी के आप पांच लड्डू ज़रूर चढ़ाइएगा। इसी के साथ ही आज आप अगर सत्संग सुनते हैं और अपनी खामियों को पता चलता है आपको सत्संग सुनने से, तो उसको दूर करने की कोशिश कीजिए। आप अगर आप नेक इंसान बन जाते हैं तो भगवान की प्रसन्नता तो मिलेगी ही, आपको हर ओर से जो है सुख शांति मिलती नजर आएगी। भगवान की कृपा आप पर हमेशा बनी रहेगी। तो दोस्तों, अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। धन्यवाद।